हेलो दोस्तों, मैं शंकर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Shankar educational Adda में। तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं कारक क्या होता है, यानी हिंदी में बोलेंगे तो कारक और इंग्लिश में बोले तो केस, यानी केस पढ़ेंगे, कितने प्रकार के केस होते हैं, केस कहते किसे हैं। तो देरी न करते हुए चलते हैं आगे, लेट्स स्टार्ट द वीडियो. तो दोस्तों, अब कारक होता क्या है जानते हैं? जब नाउन या प्रोनाउन किसी भी सेंटेंस में किसी दूसरे शब्दों में प्रयोग होते हैं उनको ही कारक कहा जाता है। क्या? एक ऐसा रिलेशन, एक ऐसा संबंध जब नाउन या प्रोनाउन, नाउन प्रोनाउन ना रह करके किसी दूसरे शब्दों में उनको बुलाया जाता है, किसी दूसरे शब्दों में वहाँ रहते हैं, उनको क्या कहा जाता है भैया? केस कहा जाता है। देखिए लिखा गया है, the relation in which a noun और pronoun stand to some other words is called case. यानी भैया एक ऐसा संबंध जिसमें नाउन या प्रोनाउन किसी दूसरे शब्दों में स्टैंड रहते हैं ना, किसी दूसरे शब्दों में होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं भैया? हम केस बोलते हैं। अब जरा एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे बताया गया है कि राम टीचेज यू इंग्लिश ना, राम हमको अंग्रेजी पढ़ाता है। तो इसमें भैया कौन सा केस है? राम जो है Subjective Case हो गया और यू जो है objective case हो गया। और इधर आपका आई जो है Subjective Case हो गया, और इधर आपका माई क्या है दोस्तों, माई, माई क्या है आपका, ये हो गया आपका possessive case ना। तो इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे और देखते हैं, चलते हैं देखते हैं कि केस कितने प्रकार का होता है। दोस्तों केस को मुख्यतः तीन भागों में डिवाइड किया गया है। तो दोस्तों केस को कितने प्रकार में बांटा गया है, Types of Case देखिए बताया गया है, there are mainly three types of case in modern English grammar. यानी मॉडर्न english grammar में भैया केस को हम तीन प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं। पहला कौन सा हमारा nominative case, दूसरा क्या है objective case, और तीसरा क्या है possessive case. यानी nominative case को हम subjective case के नाम से भी जानते हैं, जिसको भैया क्या कहा जाता है, कर्ता कारक। Objective case को हिंदी में क्या कहते हैं, कर्म कारक। possessive case को हिंदी में क्या कहा जाता है, संबंध कारक। तो जरा एक एक के बारे में देख लेते हैं। और अगर हमारी वीडियो समझ में आ रही हो, पसंद आ रही हो, तो दोस्तों लाइक शेयर करना ना भूलेगा, क्योंकि आपके साथ साथ हिंदुस्तान का सभी बच्चा पढ़ना चाहिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं nominative case होता क्या है। जी हाँ, nominative case यानी subjective case. जब नाउन या प्रोनाउन किसी भी सेंटेंस में या फिर किसी भी वर्ब के सब्जेक्ट की तरह कार्य करते हैं तो उनको क्या कहा जाता है भैया, nominative case या फिर subjective case कहते हैं। यानी सिंपल सी भाषा में कह सकते हो, जब नाउन या प्रोनाउन किसी भी सेंटेंस में या फिर किसी भी वर्ब के किसकी तरह? सब्जेक्ट की तरह कार्य करते हैं, उसको क्या कहा जाता है? Subjective case कहते हैं या फिर nominative case कहते हैं। देखिए लिखा गया है, a noun और pronoun that functions as a subject of a verb is called nominative case. यानी भैया जब नाउन या प्रोनाउन किसी भी वर्ब के सब्जेक्ट की तरह कार्य करते हैं उसको क्या कहा जाता है? Nominative case कहा जाता है। हिंदी में दिया गया है, जब नाउन या प्रोनाउन किसी वर्ब के सब्जेक्ट की तरह कार्य करते हैं तो उन्हें nominative case कहा जाता है। जैसे एग्जाम्पल में बताया गया, जरा देखते हैं एग्जाम्पल में क्या क्या है। सब्जेक्ट के स्थान पे क्या क्या यूज करते हो आप? क्या है? मैं, आई यूज करते हो ना, आई का मतलब मैं। वी, वी यूज करते हो, वी का मतलब हम लोग। यू, यू का मतलब तुम, आप या तुम लोग या फिर आप लोग। ही, ही का मतलब वह होता है जो कि मेल के लिए यूज किया जाता है। शी, शी का मतलब भी वह होता है जो फीमेल के लिए यूज किया जाता है। इट, दे, ये सब क्या है दोस्तों आपके Subjective case के अंतर्गत आते हैं। अभी इनका प्रयोग हम सेंटेंस में करके भी देखते हैं कि कैसे निकाला जाता है इन्हें। ठीक है दोस्तों, तो अब अगला, अगला चलते हैं, देखते हैं कि अगला क्या होता है। तो अगला हमारा है objective case. Objective case को एग्जीक्यूटिव case भी कहा जाता है। ठीक है, तो हम देखते हैं कि भैया objective case होता क्या है। सिंपल सी भाषा में कह सकते हो, जब नाउन या प्रोनाउन किसी भी क्रिया के, किसी भी वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में कार्य करें उसको भैया क्या कहते हैं हम? Objective case कहा जाता है। ठीक है ना, किसी भी सेंटेंस में जो ऑब्जेक्ट होता है, किसी भी वर्ब का जो ऑब्जेक्ट होता है उसको objective case कहते हैं। तो देखिए कह रहा है, a noun और pronoun that functions as a object, किसके रूप में भैया? ऑब्जेक्ट के रूप में काम करता है, of a verb is called objective case. यानी जब नाउन या प्रोनाउन किसी भी वर्ब के ना, किसी भी वर्ब के ऑब्जेक्ट की तरह कार्य करते हैं तो उन्हें भैया क्या कहते हैं हम? Objective case कहा जाता है। हिंदी में भी बताया गया है। जैसे देखिए एग्जाम्पल में मी ऑब्जेक्ट के स्थान पर रखते हो ना, जैसे बोलता है ही टीच मी, वह मुझे, ही टीचेज मी, वह मुझे पढ़ाता है, तो मी जो है ऑब्जेक्ट के स्थान पे आया है। और उसके बाद क्या है भैया? अस, अस हम, हमें या हमको कहा जाता है। यू तुम्हें, आपको या तुमको ना, ये सब चीज़ें होती हैं। हर, हर का मतलब भैया होता है उसे या उसको, सॉरी यहाँ उसे होना चाहिए, उस हो गया है, उसे या उसको, जो कोई फीमेल के लिए यूज किया जाता है। मेल, मेल के लिए भी एक यूज किया जाता है, हिम जिसको बोलते हैं, हिम यानी उसे या उसको, उसका भी वही मीन्स होता है। इट का मतलब होता है इसे या यह। देम का मतलब होता है क्या दोस्तों? उन्हें या उनको। अब जरा हम देख लेते हैं, ये तो objective case हो गया। अब जरा हम देख लेते हैं कि possessive case क्या होता है। किसको? Possessive case क्या होता है। तो दोस्तों possessive case को हम genitive case के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? Genitive case के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए होता क्या है, लिखा गया है when a noun और pronoun shows its relation ना विथ अदर नाउन, या फिर कह सकते हो जब एक नाउन या प्रोनाउन अपना पोजेशन यानी अधिकार दिखाता है किसी दूसरे संज्ञा पर, किसी दूसरे नाउन या प्रोनाउन पे, तो उसको क्या कहते हैं भैया हम possessive case कहते हैं। यानी जब एक नाउन या प्रोनाउन किसी दूसरे नाउन या प्रोनाउन के साथ संबंध या फिर अधिकार दिखाता है, अधिकार प्रदर्शित करता है, दर्शाता है, तो भैया उसको हम क्या कहते हैं, possessive case कहते हैं। जैसे माई है ना भैया, अधिकार दर्शाने के लिए मेरा है, माइन क्या है उसके बाद आवर, आवर्स, योर, योर्स तुम्हारा ना, हर, हर्स, his, it's, their, theirs, ये सब क्या है दोस्तों आपके क्या है, possessive case है ना। तो possessive case में दो चीज़ें यूज होती हैं, एक आपका पोसेसिव एडजेक्टिव यूज होता है और एक आपका पोसेसिव प्रोनाउन यूज होता है। तो जो माई है आपका पोसेसिव एडजेक्टिव है और जो आपका माइन है वो पोसेसिव प्रोनाउन है। अगर इस पर आप वीडियो चाहते हो तो ज़रूर कमेंट करें, मैं इस पे वीडियो भी बनाऊंगा। तो देखते हैं अगला हमारा थोड़ा एग्जाम्पल के रूप में हम देख लेते हैं कि कैसे फाइंड करते हैं subjective case को और objective case को। तो सब्जेक्ट को फाइंड करने के लिए हु होता है, हु यानी कौन। जब भी हम सेंटेंस के क्रिया से वर्ब, वर्ब से हु का प्रश्न यानी कौन का प्रश्न करते हैं तो भैया सब्जेक्ट जहाँ भी निकलता, जहाँ भी subjective case होता है, सब्जेक्ट जो भी होता है निकल के आ जाता है, वही subjective case होता है। जैसे देखिए अभी एक हिंदी, एक है शी रीड्स अ बुक, वह एक किताब पढ़ती है। कौन किताब पढ़ता है, वह, सी आ गया ना। हु रीड्स अ बुक, वह निकल गया सी। चलिए ठीक है, वेरी गुड, समझ में आया। अगला है Gyanas go to, sorry Gyanas goes to होना चाहिए दोस्तों, गो टू नहीं, Gyanas goes to इसको, गोज टू रीड ना, ज्ञानस पढ़ने जाता है, Gyanas goes to read, Gyanas पढ़ने जाता है। तो क्या हुआ, ज्ञानस कौन पढ़ने जाता है, ज्ञानस, subjective case है भैया, ठीक है ना, सब्जेक्ट के स्थान पर यूज किया रहा है। जब भी सब्जेक्ट फाइंड करना हो तो किससे हम कौन शब्द से प्रश्न करेंगे, किससे, कौन से ना। जब कौन से प्रश्न करोगे तो जहां भी सब्जेक्ट रहेगा ऑटोमेटिक आ जाएगा भैया मैं सब्जेक्ट हूँ ऑटो आपके सामने। अब जरा देखते हैं कि अगला देखिए सेंटेंस दिया गया है, आई टीच यू english, मैं आपको अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, ठीक है। दोस्तों थोड़ा जुकाम हुआ है, प्रॉब्लम हो रही है थोड़ा। तो देखते हैं subjective case क्या होता है। पहले सब्जेक्टिव कैसे निकालते हैं, हु यानी कौन से, who teach you English, who teaches you English, भैया आई, मैं पढ़ाता हूँ ना, निकल के आया सब्जेक्ट। और अगर आपको ऑब्जेक्ट निकालना हो, objective case निकालना हो, तो किसे या किसको से प्रश्न करते हैं, किससे, किसे या किसको से ना, किसे या किसको से जब आप प्रश्न करोगे तो भैया क्या निकल के आएगा, objective case निकल के आएगा, ठीक है। जरा देखते हैं, एक सेंटेंस दिया गया है, जरा देखिए कौन सा सेंटेंस है। सेंटेंस है यहाँ आपका एक, जैसे I teach you English, I कौन तुम्हें अंग्रेजी पढ़ाता है, आई भैया निकल गया, सब्जेक्ट है, Subjective Case हो गया। मैं किसे अंग्रेजी पढ़ाता हूँ, तुम्हें, यू, किसी से निकालना होता है ना, objective case निकल गया। चलिए ठीक है, आई objective case भी समझ में आ गया। अगला देखते हैं, Sita sang a song, Sita ने एक गीत गाया, सीता ने एक गीत गाया। किसने गीत गाया, कौन, आ, कौन गीत गाया भैया, सीता ने, हो गया ना, मिला। उसके बाद देखिए अगला सेंटेंस है, he gave me his book, उसने मुझे अपनी किताब दी, उसने मुझे अपनी किताब दी। अब देखिए इसमें तीनों मिल जाएंगे आपको, Subjective Case भी मिल जाएगा, objective case भी मिल जाएगा और possessive case भी मिल जाएगा। तीनों को निकालते कैसे हैं? Subjective Case निकालने के लिए कौन शब्द से प्रश्न करेंगे ना, उसने, उसने मतलब अपनी किताब मुझे दी, ये इसका हिंदी हो जाएगा he gave me his book. तो किसने या फिर कौन अपनी किताब हमें दिया, मुझे दिया, ही, वह निकल के आया। अब, अब दोस्तों अगला है देखिए कि किसको दिया, किसको, हिज यानी सॉरी किसको, किस, किसको दिया, मुझे, किसको, मुझे। भैया उसने अपनी किताब किसको दी, मुझे, objective case है, ठीक है ना। अब अगर आपको possessive case निकालना है तो किसका शब्द से प्रश्न करना पड़ेगा, किससे, किसका। तो जरा देखो भैया, उसने किसका या किसकी ना, उसने किसकी किताब मुझे दी, उसकी, अपनी, हिज ना, ठीक है, निकल गया। अगला है she is sending them a letter, वह उन्हें लेटर भेज रहा, यानी पत्र भेज रही है। तो कौन उन्हें पत्र भेज रही है, वह निकल गया Subjective Case. वह किसे पत्र भेज रही है, उन्हें, निकल गया objective case. वह किसका पत्र भेज रही है तो है नहीं ना, ऑब्जेक्टिव के यानी possessive case इसमें नहीं निकलेगा। अगला सेंटेंस देखते हैं हम कि तुम उसे मेरी किताब पढ़ाते हो, you teach him my book, तुम उसे मेरी किताब पढ़ाते हो, तो क्या होगा, यू, कौन उसे मेरी किताब पढ़ाता है, तुम, Subjective Case हो गया। तुम किसे मेरी किताब पढ़ाते हो, उसे, हिम, objective case हो गया। तुम उसे किसकी किताब पढ़ाते हो, माई, मेरी, possessive case हो गया। I think दोस्तों आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होगी। यदि समझ में आई है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि और, और लोग पढ़ पाएँ और देखें। तो दोस्तों इसलिए thanks for watching, please don't forget like, share and subscribe my channel. जय हिंद दोस्तों, जय भारत।